आज हम लोग डिस्कस करेंगे EICHER MOTORS SHARE के बारे में। तो कल के दिन पे ये शेयर आपका हाई गया था 2947.80, लो गया था 2850 एंड कल के दिन ये शेयर आपका क्लोज हुआ था 2933.70 पे। ओके, इस कंपनी का अभी आपका मार्केट कैपिटल है रुपीस 80,358.46 करोड़, पीई रेशियो है 33.08 एंड इस कंपनी के ऊपर अभी आपका डेप्थ है रुपीस 5.98 करोड़ का और कंपनी के पास अभी कैश है रुपीस 2698.56 करोड़। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कंपनी के पास मोर देन सफिशिएंट कैश है कि कंपनी कभी भी चाहे ये जो आपका 5.98 करोड़ का डेप्थ है इसको चुका सकता है। तो इस कंपनी का जो डेप्थ इक्विटी रेशियो निकल के आ रहा है वो आपका रहा जीरो, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। एंड इस कंपनी का cash flow as per profit का रेशियो है 1.06। अगर किसी भी कंपनी का cash flow as per profit का रेशियो एक और एक से ज़्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे एक से ज़्यादा ही है। इस कंपनी में अभी प्रमोटर्स का होल्डिंग है 49.21%, एफआईआई का होल्डिंग है 29.85%, पब्लिक का होल्डिंग है 10.89% एंड डीआईआई का होल्डिंग है 10.06%। और ये जो आपका 49.21% प्रमोटर्स का होल्डिंग है इसमें कुछ भी शेयर प्लेज नहीं है, प्लेजिंग शेयर का जो परसेंटेज है बिल्कुल जीरो है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और इस कंपनी ने अभी तक मैक्सिमम रिटर्न दिया है 35,896.32% का। तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का आपका वन डे का चार्ट ओपन कर लिया हो। तो पहला चीज देखिए यहाँ पे मैंने एक आपका रेड कलर का आपका डाउन टेन लाइन ड्रॉ किया है, जो कि आपका पहले था इस शेयर का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंट लाइन, जिस लाइन को देखिए इस शेयर का प्राइस एक बार इस जगह पे तोड़ने की कोशिश किया लेकिन तोड़ नहीं पाया, और एक बार देखिए इस जगह पे तोड़ने की कोशिश किया लेकिन तोड़ नहीं पाया, और एक बार देखिए इस जगह पे तोड़ने की कोशिश किया लेकिन तोड़ नहीं पाया, और एक बार देखिए इस जगह पे तोड़ने की कोशिश किया लेकिन तोड़ नहीं पाया। लेकिन जिस दिन इस शेयर का प्राइस ने इस लाइन को तोड़ दिया, देखिए शेयर का प्राइस ऊपर की तरफ भागा। एंड जिस दिन इस लाइन को तोड़ दिया उस दिन जो आपका पहले था रेजिस्टेंट लाइन वो आपका बन गया इस शेयर का सपोर्ट लाइन। उसके बाद देखिए इस शेयर का प्राइस फिर से जब भी इसी लाइन के नजदीक आया है इसको तोड़ नहीं पाया है, और यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए आपका लास्ट ट्रेडिंग डे पे मतलब कल का दिन यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता दिखा, और इस कैंडल में सुपर टेन ने बाय सिग्नल भी दिया है, जो कि टेक्निकली एक अच्छा बात है। अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी यहाँ पे देखिए आपका अप टेन हो चुका है, और एमएसीडी भी देखिए आपका जीरो पॉइंट से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। मतलब डेली चार्ट में ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन दिख रहा है। ओके, तो मेरे हिसाब से अभी इस शेयर का जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है अराउंड आपका रुपीस 2933, अगर लगभग इसी रेंज पे इस शेयर को बाई किया जाए तो इस शेयर का नेक्स्ट जो आपका टारगेट लेवल होगा वो होगा रुपीस 3220। और एक चीज, मैं किसी भी शेयर का बाई और सेल रिकमेंड नहीं करता हूँ, ये video only for education purpose से ही बनाया गया है।